कभी इद कभी दिवाली फिल्म में होगा बड़ा धमाका देखने को मिल सकती है सलमान दिपिका की जोडी हेलोवेंट्स आप देख रहे हैं F.A. स्टार न्यूज कुछी समय पहले सलमान खान ने उनके एक बहुत बड़ी फिल्म का एनाॉंसमेंट किया था और वो फिल्म थी कभी इद कभी दिवाली बता देख ये फिल्म इद 2021 पर रिलिस होने वाली है लेकिन इसका एनाॉंसमेंट अभी से ही कर दिया है फिलाल इससे पहले तो सलमान खान की रादे फिल्म इस साल इद पर रिलिस होने वाली है और वो फिल्मों को लेकर काफी चर्चे भी है लेकिन सलमान खान की हर वो फिल्म के चर्चे शुरू हो जाते है जिसका ओफिशली एनाउस्मेंट किया जाता है और रादे फिल्म के बाद सलमान खान की एक और नई फिल्म का एनाउस्मेंट किया गया है और वो है कभी ईद कभी दिवाली कभी ईद कभी दिवाली में तो सलमान खान फाइनल है ही लेकिन हर कोई जानना चाहता है कि ये फिल्मों में सलमान खान के साथ हिरोईन कौन सी होगी तो Early Reports के मुताबिक ये फिल्म में सलमान खान एक ऐसी हिरोईन की तलाश कर रहे है जिसके साथ उन्होंने अभी तक काम नहीं किया और दर्शक को वो जोड़ी काफी पसंद आए जैं मीडिया के रिपोर्ट्स के मिताबिक कभी इद कभी दिवाली फिल्म में दिपिका पादुकौन को अप्रोच किया जा सकता है क्योंगि अभी तक सलमान खान और दिपिका पादुकौन की जोड़ी ओन स्क्रीन नहीं बन पाई और ये जोड़ी को दर्शक एक साथ देखन अभी काफी पसंद करेंगे तो कभी इद कभी दिवाली फिल्म में दिपिका पादुकौन सलमान खान के साथ नजर आ सकती है तो सोने पे सुहागा होगा और जिस तरह से कभी इद कभी इद कभी दिवाली फिल्म से खबरे आ रही है उसे देखकर लगता है कि ये फिल्म में हमें दिपिका पादुकोन ही देखने को मिल सकती है फिले फेंस इस पर आपकी क्या राय है सलमान खान और दिपिका पादुकोन को एक साथ फिल्मक करने चाहिए के नई और कभी इत कभी दिवाली फिल्मक के लिए कौन से हिरोईन बेस्ट रहेगी वह हमें कमेंड करे यह निज पसंद आए तो उसी लाइक करे आगे की हर नई अपडेट के लिए फेस्टा नीज को जरू सब्सक्राइब करे करे लिए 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 लुटा ने आपनुक